नमस्कार, इस विशेष कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। आज आपके साथ मैं हूं असीम मिश्रा। आज बात आर्थिक गणना की। आर्थिक गणना की इसलिए क्योंकि बीते दिनों उत्तर पूर्वी राज्य त्रिपुरा से इस गणना की शुरुआत हुई है। आर्थिक गणना के तहत देश की भौगोलिक सीमा के मौजूद अंदर, माने भौगोलिक सीमा के अंदर सभी व्यावसायिक इकाइयों और प्रतिष्ठानों की गिनती की जाती है। इससे प्रतिष्ठानों की आर्थिक गतिविधियों, मालिकाना प्रतिरूप, इसमें लगे लोगों के बारे में मूल्यवान जानकारी हमें मिलती है। इसके जरिए प्राप्त सूचना सामाजिक आर्थिक विकास की योजना में काफी उपयोगी साबित होती है। तो आज के इस कार्यक्रम में हम विस्तार से जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्या है ये आर्थिक गणना, क्यों जरूरी है भारत के लिए ये गणना, गणना से हासिल किए गए डेटा को उसका इस्तेमाल किस तरह से किया जाएगा और इसमें राज्यों की क्या कुछ भूमिका है। तो इन तमाम मसलों पर हम आज करेंगे विस्तार से चर्चा और हम इस चर्चा में हिस्सा लेने के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान भी स्टूडियो में मौजूद हैं। हमारे साथ हैं सांख्यिकी और कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय में सचिव प्रवीण श्रीवास्तव जी, सर आपका बहुत बहुत स्वागत है। और साथ ही साथ वरिष्ठ पत्रकार, आर्थिक पत्रकार शिशिर सिन्हा जी, सर आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। हम इस चर्चा को आगे बढ़ाएं उससे पहले देख लेते हैं ये खास रिपोर्ट। देश में सातवीं आर्थिक गणना की शुरुआत हो चुकी है। उनतीस जुलाई को त्रिपुरा से इसकी शुरुआत हो चुकी है। सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय द्वारा यह गणना कराई जा रही है। त्रिपुरा के बाद आर्थिक गणना का काम दूसरे राज्यों और संघ शासित प्रदेशों में भी किया जाएगा। इसी कड़ी में गणना के जरिए आंकड़े जुटाने, उनके प्रमाणीकरण, रिपोर्ट तैयार करने और इनके प्रसार के लिए बनाए गए मोबाइल ऐप पर आंकड़े एकत्र करने के लिए कॉमन सर्विस सेंटर यानी सीएससी द्वारा इस काम में लगाए जाने वाले गणनाकारों और पर्यवेक्षकों को प्रशिक्षित किया गया है। आंकड़े जुटाने संबंधी कानून 2008 के प्रावधानों के तहत इस गणना में घर-घर जाकर और सभी व्यावसायिक प्रतिष्ठानों से आंकड़े एकत्र किए जाएंगे। परिवारों और प्रतिष्ठानों से जुटाए गए आंकड़ों को गोपनीय रखा जाएगा और उनका इस्तेमाल केवल राज्य या संघ शासित प्रदेशों की सरकारों और केंद्र सरकार द्वारा विकास संबंधी योजनाओं के लिए किया जाएगा। गणनाकारों द्वारा एकत्र किए गए आंकड़ों की संबद्ध परिवार और प्रतिष्ठान का दौरा करने वाले पर्यवेक्षकों द्वारा वेरीफाई किया जाएगा। डेटा कलेक्शन और प्रोसेसिंग का काम पूरा हो जाने के बाद सातवीं आर्थिक गणना के नतीजे जारी किए जाएंगे। क्षेत्र में काम करने वालों और नागरिकों के सवालों के जवाब के लिए क्षेत्रीय भाषा और टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य तीन शून्य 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 तीन चार छह आठ के साथ एक हेल्प डेस्क भी बनाया गया है। दरअसल आर्थिक जनगणना भारत की भौगोलिक सीमाओं के भीतर मौजूद सभी प्रतिष्ठानों का पूरा विवरण है। आर्थिक जनगणना देश में सभी आर्थिक प्रतिष्ठानों की आर्थिक गतिविधियों के भौगोलिक विस्तार या क्लस्टरों, स्वामित्व पद्धति, जुड़े हुए व्यक्तियों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी भी उपलब्ध कराती है।
आर्थिक जनगणना के दौरान संग्रहित सूचना राज्य और जिला स्तरों पर सामाजिक आर्थिक विकास संबंधी योजना निर्माण के लिए उपयोगी होती है। आर्थिक गणना में परिवारों के उद्यमों, गैर जोत कृषि और गैर कृषि क्षेत्र में वस्तुओं या सेवाओं के उत्पादन और वितरण की गणना की जाएगी। दरअसल अभी तक केंद्रीय सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय ने छह आर्थिक गणना करवाई है। पहली आर्थिक गणना साल 1977 में कराई गई थी, वहीं दूसरी आर्थिक गणना 1980 में, तीसरी आर्थिक गणना 1990 में, चौथी आर्थिक गणना उन्नीस में, पांचवी आर्थिक गणना 2005 में और छठी आर्थिक गणना 2013 में कराई गई थी। उम्मीद की जानी चाहिए कि सातवीं आर्थिक गणना के जरिए जुटाए गए आंकड़ों के जरिए सरकार लोक कल्याण से संबंधी योजनाओं को और भी मजबूती के साथ जमीन पर उतारने का काम करेगी। Bureau report, DD news. तो आपने ये रिपोर्ट देखी और इस रिपोर्ट के और इस आर्थिक गणना के क्या कुछ मकसद हैं, क्या कुछ इसका अभिप्राय है और इसके क्या कुछ जो इसके इसके ज़रिए जो डेटा जुटाए जाएंगे उसका क्या कुछ इस्तेमाल किया जाएगा, विस्तार से बातचीत करने के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान तो हैं ही। आ, सर प्रवीण जी से हम सबसे पहले जानना चाहेंगे। सर सबसे पहले यही आपसे जानकारी कि ये जो आर्थिक गणना है जिसकी शुरुआत त्रिपुरा से हो भी गई है, क्या है ये आर्थिक गणना और इसका क्या कुछ मकसद है, सबसे बुनियादी सवाल।
आर्थिक गणना एक हमारा एक रेगुलर एक्टिविटी है मिनिस्ट्री का और इसमें हम लोग जितने एस्टेब्लिशमेंट्स हैं, इकोनॉमिक एस्टेब्लिशमेंट्स हैं, जो इंडिया का जो कंट्रीब्यूशन करता है इकोनॉमी में, उसकी हम गणना करते हैं।
हम्म हम्म
उससे हमें बेसलाइन मिलता है और जैसे आपने बताया कि छः ऑलरेडी हो चुके हैं, सातवीं चल रही है। तो इसमें हमको पता चलता है कि ग्रोथ कितनी हो रही है एस्टेब्लिशमेंट्स में, डिफरेंट सेक्टर में, मतलब दस से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ के कितने एस्टेब्लिशमेंट्स हैं, दस से कम कितने हैं। अब पिछले आर्थिक गणना जो हुई थी इसमें हमारे जो आंकड़े निकले थे उसमें छः करोड़ एस्टेब्लिशमेंट्स रफली नापे गए थे और करीब तेरह करोड़ के आसपास इसमें लोग एम्प्लॉयड थे।
जी।
तो उसके बाद कितना ग्रोथ हुई है उसके बारे में हमको जानकारी मिलेगी और ये बेसिस होता है बाकी एक्टिविटीज़ करने के लिए।
हम्म हम्म
तो ये Economic Census है, ये हमारे एक्चुअली ग्रोथ ड्राइवर्स हैं।
हम्म हम्म
This tells की इकोनॉमी में ग्रोथ हो रही है तो कहाँ पे हो रही है, किस सेक्टर में हो रही है, ओन अकाउंट एंटरप्राइज है, हाउस होल्ड एंटरप्राइज है, कैसी डेवलपमेंट हो रहा है, उसके बारे में आइडिया लगता है।
बिल्कुल। हम्म। कुछ लोग जो अभी दर्शक देख रहे होंगे उनके मन में ये भी सवाल होगा प्रवीण जी कि ये जो आर्थिक गणना है, Economic Census है, ये जो दूसरी गणना जब होती है, जो जनगणना जिसको हम कहते हैं, ये क्या वही है या उससे किन मायनों में ये अलग है?
जहाँ तक फील्ड वर्क है, हम लोग हाउस लिस्टिंग भी करते हैं इसमें, और हाउस लिस्टिंग में जब जाते हैं घर घर में पूछते हैं कि आपके घर में कोई ऐसी इकोनॉमिक एक्टिविटी हो रही है जिसमें आप प्रोडक्शन कर रहे हैं, मार्केट के सामान बेच रहे हैं, तो उसके उसकी गिनती करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो ये दूसरी चीज़ ये है कि हम लोग इसमें अब पहली बार हम लोग जीआईएस मैपिंग कराएंगे, जिससे कि पता चलेगा जहाँ जहाँ एस्टेब्लिशमेंट है, कहाँ लोकेशन है उसका, जैसे आगे कोई पॉलिसी बनानी है, प्लानिंग करना है, आपको आइडेंटिफाई करने में आसानी रहेगी।
हम्म जियो टैगिंग की बात आप।
जियो टैगिंग के जो कह रहे हैं। और जो जनगणना होती है वो हर एक घर में कितने पर्सन्स हैं उसकी हेड काउंट होती है। हम लोग एस्टेब्लिशमेंट के हेड काउंट करते हैं, वो पर्सन्स का हेड काउंट करते हैं। ये डिफरेंस है जनगणना में और आर्थिक गणना में।
चूँकि हमने कहा कि अपने रिपोर्ट में कि अभी तक छः आर्थिक गणना हो चुकी हैं, सातवीं गणना की भी शुरुआत हो गई है। इस बार के इस गणना में किन किन अहम चीज़ों का ध्यान रखा गया है? खासकर अगर मैं टेक्नोलॉजी की बात करूं तो इसमें टेक्नोलॉजी का क्या कुछ किस तरह से इस्तेमाल किया जाएगा और जो लोग जो गणक हैं जो कि जाएंगे घर घर तक जाएंगे, परिवार तक जाएंगे, उन्हें किस तरह की ट्रेनिंग दी गई है ताकि जो डेटा है, चूँकि हम जानते हैं डेटा का इस्तेमाल और डेटा का जो कलेक्शन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो डेटा का कलेक्शन करने के लिए जो लोग जाएंगे उन्हें किस तरह की ट्रेनिंग दी गई है डिपार्टमेंट की तरफ से और क्या इस बार जो टेक्नोलॉजी है उसका किस तरह से इस्तेमाल किया गया है?
इसके पहले जितनी जनगणना हुई थी, सॉरी ये आर्थिक गणना जो हुई थी वो हम लोग स्टेट के माध्यम से करते थे, तो उसमें आ, हर एक स्टेट का अपना मशीनरी होता था, लोग को रिक्रूट करने में, डिप्लॉय करने में टाइम लगता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
और फील्ड वर्क हम लोगों ने देखा है एक साल से ज़्यादा, मतलब डेढ़ से दो साल भी लग जाता था सर्वे करने में।
हम्म। हम्म।
फिर उसके जब तो रिजल्ट्स आते थे थोड़ा आउटडेटेड हो जाता था।
हम्म।
इस बार हम लोग टेक्नोलॉजी के माध्यम से मोबाइल ऐप बनाया हुआ है और दूसरा ये हमने कॉमन सर्विस सेंटर के साथ टाई अप किया है जो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का है, और वो लोग जो हैं लोकल यूथ को रिक्रूट करके इसमें इस काम में डिप्लॉय करेंगे, जो कि आपके घर घर जाके इसका देखेंगे क्या क्या इसके कौन कौन से इस्टेब्लिशमेंट है, कितना एम्प्लॉयमेंट है, किस तरह का एम्प्लॉयमेंट है, रेगुलर है कि वो कैजुअल है, तो ये सारे डिटेल्स आएंगे। और सुपरवाइजर्स भी हमने दो तीन लेवल्स पे रखे हैं इसमें, वो सब ऑनलाइन चेकिंग होती रहेगी साथ में मोबाइल ऐप के साथ, जिसमें सुपरवाइज़र का मॉड्यूल है। तो हम लोगों ने ट्रेनिंग पे काफ़ी महत्व दिया है इस बार और करीब देश भर में करीब पाँच छः हज़ार ट्रेनिंग्स हमारे होंगे।
जी। हुए हैं। जी।
अभी हज़ार डेढ़ हज़ार हो चुका है दो स्टेट्स के लिए, बाकी स्टेट्स में भी चल रहे हैं।
हम्म।
स्टेट लेवल काफ़ी वर्कशॉप्स हो चुके हैं, लेकिन ये हमें डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, ब्लॉक लेवल पे सारे लोग को हमको ट्रेन करना ज़रूरी है, तब जाके ये फील्ड वर्क हम स्टार्ट कर सकते हैं।
हम्म।
सुपरवाइजर्स की भी ट्रेनिंग हो रही है, तो इससे जो हम जो जितने चेक्स एंड बैलेंसेस लगाए हैं इसमें, हम चाहे हम हम हमें उम्मीद है कि डेटा क्वालिटी बहुत अच्छी रहेगी।
एक और सवाल सर कि जो लोग ये जानना भी चाहते होंगे कि जो ये Economic Census है, आर्थिक गणना है, इसमें किन किन लोगों को किस किस तरह के प्रतिष्ठानों को इसमें शामिल किया जाएगा? जैसा कि हम रिपोर्ट में पढ़ रहे थे फार्मिंग सेक्टर या नॉन फार्मिंग जो सेक्टर्स हैं, इसके बारे में थोड़ा सा अगर विस्तार से बता सकें कि किन किन सेक्टर्स के लोगों को और प्रतिष्ठानों को इसमें शामिल किया जाएगा, उसके डेटा को कलेक्ट किया जाएगा।
देखिए, हम लोग का फोकस इस सर्वे में नॉन फार्म सेक्टर का है। पहले भी नॉन फार्म हम लेते थे क्योंकि उसको कैप्चर करना आसान रहता है और सारे एस्टेब्लिशमेंट मतलब कि छोटे से छोटा, बड़ा से बड़ा, बड़े कंपनी, कॉरपोरेट, गवर्नमेंट ऑफिसेज, छोटे एस्टेब्लिशमेंट जैसे कि शॉपकीपर है या कोई टेलर है या कोई मोची वाला है, उस तरह का जो आ, काम करते हैं, बड़े से छोटा सब मिला के सबको हमको कैप्चर करना है इस सर्वे में।
हम्म। लेकिन इसमें जो सर मैं रिपोर्ट पढ़ रहा था, इसमें ये एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स ये आ रही थी लोगों को जो गणक हैं कि कुछ लोग जैसे जो जो नॉन फार्मिंग सेक्टर्स में हैं, वो मान लिया कि तीन महीने कोई काम किया, कोई बिजनेस किया, फिर वो चले गए कहीं और चले गए, फिर उन्होंने कोई और जॉब ज्वाइन कर लिया। तो ये जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स हैं, इसके इस इसको इससे कैसे आप निजात पाएंगे और जो डेटा, एक्चुअल जो डेटा है उसको कैसे कलेक्ट करेंगे, इसमें जो चेंजेस होते रहते हैं जो?
हाँ, इसमें हम लोग ये भी देखते हैं जो एस्टेब्लिशमेंट को विज़िट करेंगे, कई बार सीजनल एस्टेब्लिशमेंट होता है कि कुछ सीज़न में काम करते हैं, फिर बंद हो जाते हैं, फिर खुल जाते हैं, लेकिन अगर स्ट्रक्चर है वहाँ पे तो वो कैप्चर हो जाएगा एंड उसमें नोट कर लिया जाएगा कि यहाँ जब हम फील्ड विज़िट किए गए थे करने तो वहाँ पे नहीं था, तो उसको मान लेंगे क्लोज्ड।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो वो आसपास पड़ोस से भी पूछ लेंगे किस तरह का काम है, अगर सीजनल है वो कैप्चर हो जाएगा उसमें।
ओके शिशिर जी, हम आप, अब आपके पास आएंगे। ये तो हमने बुनियादी बातें जाने की क्या है आर्थिक गणना, इसमें कौन कौन से लोग शामिल होंगे, लेकिन इस आर्थिक गणना का अगर मैं आपसे सीधे पूछूं, आर्थिक प्रभाव भारत में और इसकी सरकार की नीतियों पे क्या कुछ पड़ेगा, इसका सामाजिक प्रभाव क्या कुछ पड़ेगा, इसका राजनीतिक प्रभाव क्या कुछ पड़ेगा, इस पे आप कुछ टिप्पणी करना चाहेंगे?
देखिए, आपको याद होगा कि जब नीति आयोग का गठन हुआ था तो सरकार ने एक लाइन यूज़ किया था कि हम जो है वो टॉप डाउन अप्रोच के बजाय बॉटम अप्रोच रखेंगे। मतलब कि जो नीतियों की जो धारणा बनाई जाती है, अवधारणा बनाई जाती है, वो एक बंद कमरे में बैठ करके जो हम बनाते हैं उसका फ़ायदा नीचे तक पहुंचने में बहुत दे, देरी भी होती है और उसका सही मायने में फ़ायदा नहीं पहुंचता है। लेकिन अगर हम नीचे से इनपुट लेकर के कोई नीति बनाए तो उसका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हुआ। इसको हम लोग कहते हैं बॉटम अप अप्रोच। आपको याद होगा कि जब नीति आयोग का गठन पहली जनवरी 2015 को हुआ था, उसमें ये लाइन खास तौर पर इसका जिक्र किया गया था। जो आज हम आर्थिक गणना की बात कर रहे हैं उसमें मकसद यही है कि हमें जो ये छोटे उद्योग हैं, ये जो छोटे कार कामगार हैं, ये जो छोटी छोटे छोटे जो काम धंधे करते हैं, उसकी वास्तविक स्थिति क्या है और उसके हिसाब से हम नीतियां बना सके। तो गैर कृषि और कृषि में भी जहाँ तक मेरी समझ है कि जो जहाँ पर फूड प्रोसेसिंग है या कृषि में जहाँ पर एक, एक जिसको कहते हैं कि संस्था जो इंस्टीट्यूशनल जो मैकेनिज्म है वो जहाँ पर लगा हुआ है वो भी इसमें आ, सर मैं सही कह रहा हूँ मैं,
ये आप गैर कृषि क्षेत्र में जो लोग काम कर रहे हैं उनकी बात कर रहे हैं, संस्थागत।
सही बात, सही बात।
और वो भी इसमें शामिल हो जाएंगे। तो आपके लिए एक एक बेस तैयार होगा कि छोटे-छोटे जो कामगार हैं, छोटे-छोटे जो काम धंधे हैं, उनकी वास्तविक स्थिति क्या है और नीतियां अगर बनानी है तो उसके लिए कैसे बनाई जा सकती है। मान लीजिए कि एक सेक्टर स्पेसिफिक आपको एक सब्सिडी देनी है, सेक्टर स्पेसिफिक आपको एक असिस्टेंस देना है, वो आपको पता नहीं चल पाता है, लेकिन इस तरह की गणना से आपको पता चल पाता है कि वहाँ पर रोज़गार की स्थिति क्या है, वहाँ पे रोज़गार क्यों नहीं बढ़ पा रहे हैं, उसका आप आकलन कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि एक तो ये कि हम नीचे से इनपुट लेंगे तो पॉलिसीज़ अच्छी बनेंगी। दूसरा ये कि जो इंक्लूसिवनेस की बात होती है, जहाँ पर विकास की, विकास का फ़ायदा सभी को मिलने की बात की जाती है, वो इन आंकड़ों के ज़रिए हो पाएगा। तो जाहिर सी बात है कि इसके आर्थिक और सामाजिक जहाँ फ़ायदे हैं, राजनीतिक फ़ायदे तो होंगे।
राजनीतिक तौर पे आप किसे देखते हैं?
बिल्कुल राजनीतिक तौर पे तो, क्योंकि देखिए एक, एक पैकेज मटेरियल आपके सामने उपलब्ध है और वो भी सरकार द्वारा जुटाया हुआ। तो अगर आप जब चुनाव लड़ने जाते हैं या अगर हम जिसे कहें कि राजनीतिक दल जब अपनी रणनीति बनाते हैं तो वो इन आंकड़ों को शामिल कर सकते हैं कि देखिए क्या स्थिति है, रोजगार की स्थिति क्या है, किन क्षेत्रों में स्थिति अच्छी है, राज्यवार उनके पास भी आंकड़े होंगे। तो ये सारी चीज़ें मुझे लगता है कि राजनीतिक दलों के लिए भी अपनी रणनीति बनाने में काफ़ी फायदेमंद होंगी।
हम इसके और भी पहलुओं को जानेंगे कि इसमें राज्य सरकारों की क्या कुछ भूमिका है और इस तरह का जो डेटा है, और खासकर जब हम बात करते हैं कि डेटा की सुरक्षा होनी चाहिए, क्या इसमें जो डेटा जुटाए जाएंगे इसको भी, इसकी सुरक्षा की भी बात होनी चाहिए या हो रही है? हम इन तमाम मसलों पर बातचीत करेंगे, लेकिन यहाँ रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए। आप देखते रहिए DD News.
बहू कहाँ गई थी?
अम्मा आज यूएचएनडी था ना, भाभी वहाँ गई थी।
वो क्या हुए है?
इस दिन एएनएम बहन जी स्वास्थ्य संबंधी बातचीत करवाती हैं।
वो बातचीत करें किस बात पे?
अब जैसे संतुलित भोजन और साफ सफाई है, अस्पताल में सुरक्षित डिलीवरी है, बच्चों के टीके, एनीमिया से बचाव और तो और बुजुर्गों की सेहत की देखभाल की बातें हैं। महीने में एक बार होता है ये अर्बन हेल्थ न्यूट्रिशन डे।
राष्ट्रीय शहरी स्वास्थ्य मिशन हरियाणा, स्वस्थ बने जीवन, हर बस्ती हर आंगन।
क्या आपके साथ भी ऐसा हुआ है? ग्राहक होने के नाते धोखा? क्या आप चुपचाप सहन करके बैठ जाते हैं या अपने हक की लड़ाई लड़ते हैं? मेरे साथ भी धोखा हुआ था। बस अपनी शिकायत लिखी, अपोजिट पार्टी के फैक्ट्स और डॉक्यूमेंट्स के साथ कंज्यूमर फोरम में जमा कर दी। न वकील की फीस लगी और फैसला भी तीन महीने में आ गया। आप भी सोचिए मत, अपने हक की लड़ाई कंज्यूमर फोरम में लड़िए।
जागो ग्राहक जागो।
हेलो, कौन?
नमस्कार मैडम।
जी हम दास, वही जो बच्चों को देते हैं बड़ा का।
सोचा आपको बता दें कि हम फिर मिलने आ रहे हैं आपके बच्चे से, उसकी तबीयत बिगाड़ेंगे।
दस्त ऐसे दस्तक देकर नहीं आते, तो दस्त के लिए तैयार रहना। घर में ओआरएस और जिंक है ना? दस्त की इलाज में देरी हुई तो शरीर में पानी और पोषण की कमी जानलेवा हो सकती है, इसलिए दस्त शुरू होते ही ओआरएस और जिंक शुरू करें। दस्त के लिए तैयार रहना। घर में ओआरएस और जिंक है ना?
भैया, क्या हमेशा के लिए बैंगलोर जा रहे हो क्या?
प्लानिंग तो परफेक्ट होनी चाहिए ना। अब वहां किसी चीज की जरूरत होगी तो क्या भोपाल वापस आऊंगा?
लेकिन वहां अपना आधार अपडेट करना नहीं भूलना।
आधार अपडेट?
हाँ, किसी भी बैंक या पोस्ट ऑफिस के आधार केंद्र में जाकर आप अपने आधार को अपडेट करवा सकते हैं।
पर कैसे करवाऊं?
पिंकी का भी आधार अपडेट करवा लो। पाँच और पंद्रह साल पूरे होने पर बच्चों के बायोमेट्रिक्स अपडेट करना जरूरी है।
ठीक है फिर।
जीवन को आसान बनाने के लिए हम हैं आधार के साथ।
मेरा आधार, मेरी पहचान।
और ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है। आप देख हमारा विशेष कार्यक्रम Charcha Me, और चर्चा में आज हम बात कर रहे हैं आर्थिक गणना 2019 की, और हमारे साथ दो लगातार खास मेहमान मौजूद हैं। हमारे साथ हैं प्रवीण श्रीवास्तव जी जो कि सचिव हैं, और हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार शिशिर सिन्हा जी भी मौजूद हैं। प्रवीण जी, अगला सवाल आपसे यही होगा कि जिस तरह से हमने कहा ब्रेक पर जाने से पहले कि इस पूरी प्रक्रिया में डेटा का जो है उसको जुटाया जा रहा है, तमाम हजारों लोग जाएंगे, घर घर जाएंगे, इस डेटा को जुटाएंगे। लगातार हम डेटा सुरक्षा, डेटा सिक्योरिटी की बात करते हैं, क्या इसके इस सेंसस के जरिए जो डेटा हम जुटाने जा रहे हैं, क्या इसके प्रोटेक्शन के लिए कोई लॉ है या फिर जो लॉ अभी मौजूद है उसी के तहत ये सारे जुटाए जाएंगे?
ये जो Economic Census चल रहा है, हमारे कलेक्शन ऑफ स्टैटिस्टिक्स एक्ट है 2008 का, उसके तहत किया जा रहा है।
हम्म,
उसमें कॉन्फिडेंशियलिटी का ऑलरेडी प्रोविज़न है, तो that we will maintain कि किसी इंडिविजुअल डिटेल्स का हम जो ऑलरेडी स्पेसिफाइड नहीं है उसको हम रिवील नहीं करेंगे। लेकिन एक और साथ में ये है क्योंकि ये बेस बन रहा है तो हम एक स्टैटिस्टिकल बिजनेस रजिस्टर बना रहे हैं नेशनल लेवल पे, जिससे कि जो जितने एस्टेब्लिशमेंट हैं, किस सेक्टर में है, कितना एम्प्लॉयमेंट है, उसके बारे में किसी को पॉलिसी बनानी है तो they can be used, they can be used for policy making.
हम्म, जी। लेकिन जिस नेशनल बिजनेस रजिस्टर की बात कर रहे हैं प्रवीण जी, आ, जो छह गणना अब तक हो चुकी हैं और उसके जरिए जो डेटा अब तक जुटाए गए हैं, आपसे ये हम जानना चाहेंगे कि क्या उन डेटा का इस्तेमाल केंद्र सरकार के स्तर पर भी और राज्य सरकार के स्तर पर भी किस तरह से उसका इस्तेमाल किया गया है अब तक?
उसका हम लोग ने पहले जो सिक्स्थ Economic Census के लें कि हम लोग ने जो डेटा कलेक्ट किया था वो स्टेट्स को बोला था कि आप आप स्टेट लेवल और डिस्ट्रिक्ट लेवल एस्टिमेट्स निकाल के और रिलीज़ करें डेटा।
हम्म,
अब हम लोग नेशनल लेवल पे चाह रहे थे कि ये इसको वैलिडेट करके स्टेट गवर्नमेंट की मशीनरी लगेगी, सेंट्रल गवर्नमेंट की भी मशीनरी है वैलिडेशन के लिए, तो वैलिडेशन और क्वालिटी पे हमने काफ़ी ध्यान दिया इसमें। एंड जो डेटा कलेक्ट होके आएगा ये स्टेट लेवल पे ज़्यादा यूज़ होगा, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी यूज़ होगा, डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी को मालूम होगा किस तरह के एस्टेब्लिशमेंट उनके पास हैं। अगर पॉलिसी जैसे बनानी है आपको नेशनल लेवल पे या स्टेट लेवल पे या डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, वो काम आएगा।
जी। हम्म, हम्म,
तो पॉलिसी के लिए it's a very important tool.
Hmm,
And at the same time आपको ये भी आइडिया लगता है कि आ, आ, जैसे कितने सीजनल फैक्ट्रीज़ हैं, एस्टेब्लिशमेंट्स हैं, कितने बड़े हैं, कितने छोटे हैं, डिमांड किस तरह का है एम्प्लॉयमेंट के ऊपर, तो उस तरह का आप प्लान बना सकते हैं फॉर स्किलिंग।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। इसका शिशिर जी, चूंकि इन्होंने कहा कि उसमें बहुत सारे डेटा जुटाए जाएंगे, इसमें रोज़गार के भी डेटा आएंगे कि आप कितने लोग इसमें नॉन फार्मिंग सेक्टर में रोज़गार में जुड़े हुए हैं, और उन डेटा का राज्य सरकार और जो केंद्र सरकार की तरफ से योजनाएं जाती हैं, खासकर जॉब्स को लेकर और स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से भी, इस डेटा का उपयोग सेवेंथ चूंकि Economic Census अभी चल रहा है, किस तरह से केंद्र सरकार और राज्य सरकार इसका बेनिफिट ले सकती है?
मुझे लगता है कि राज्य सरकारों के अलावा निजी क्षेत्र भी जो हैं उनके लिए भी ये आंकड़े फायदेमंद हो सकते हैं। और जहाँ तक मुझे लगता है सर कि कुछ पेड सिस्टम भी इसमें आपने किया है कि जो माइक्रो लेवल के डेटा होंगे, जो एरिया स्पेसिफिक आपको जिस तरह के जॉब चाहिए, जैसे स्किलिंग की बात है कि आपको किस एरिया में किस तरह की स्किलिंग प्रोवाइड करनी है, वो इससे पता चल जाएगा।
हम्म, ये भी पता चल पाएगा, ये पता चलेगा।
और उसके बेसिस पे प्राइवेट सेक्टर को जो अपनी प्लानिंग है, मान लीजिए कि वो किसी एक खास जगह पे एक अपना यूनिट सेटअप कर रहे हैं, वहाँ पर किस तरह के लोग काम में जुटे हुए हैं वो उनको पता चल सकता है।
कोई सेटअप करना चाहते हैं, बिल्कुल। हम्म।
तो वो प्राइवेट, ये केवल सरकारों के लिए नीति बनाने तक ही सीमित नहीं है, जो निवेशक आते हैं उनके लिए भी एक आधार तैयार है।
क्या वो डेटा शेयर किया जाएगा उनके साथ प्रवीण जी, जो बिजनेस, जो प्राइवेट किया जाएगा?
हाँ, बोले एग्रीगेट लेवल पे भी शेयर होगा एंड जैसा रिक्वायरमेंट होगा हम लोग पॉलिसी तो बनी हुई उसके हिसाब से निकाला जाएगा डिसेमिनेशन।
अभी तक जो, जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स ये आ रही थी कि चूंकि इसमें डेटा ही सबसे इंपॉर्टेंट है जो आप वहाँ से जुटा रहे हैं, फर्स्ट टाइमर्स बहुत से लोग हैं जो कि डेटा जुटाए और इसकी वजह से कई रिपोर्ट्स भी आए कि कुछ एरर्स भी इसमें देखने को मिले थे। इस बार जो सेंसस हो रहा है इसमें प्रवीण जी आप समझाना चाहेंगे कि एरर फ्री हो, बिल्कुल डेटा बिल्कुल ही सही तरीके से उसका कलेक्शन किया जाए, इसको लेके क्या कुछ किया जा रहा है मंत्रालय की तरफ से?
देखिए, जैसे परफेक्शन होता है एक जर्नी होती है, एरर फ्री भी एक जर्नी होता है।
हम्म, हम्म,
हम लोग प्रोसेसेस इतने स्ट्रांग बनाते हैं, कोशिश करते हैं एरर मिनिमाइज हो, क्योंकि हमारा सुपरविजन एंड क्वालिटी चेक दो तीन लेवल्स पे होगा।
हम्म,
स्टेट गवर्नमेंट इन्वॉल्व है फुल इसमें, सेंट्रल गवर्नमेंट भी इन्वॉल्व है फुल्ली इसमें, सब लोग इन्वॉल्व हैं। तो मेरे ख्याल से ये क्योंकि सबको मालूम है इसमें क्या वैल्यू वैल्यू होने मिलने वाला है, तो सब लोग इसमें क्वालिटी पे ध्यान देंगे। एंड दूसरी चीज़ ये है कि दैट हम लोग जो है अब ये डिसाइड किया है कि एवरी थ्री इयर्स ये सेंसस करेंगे, तो ये अपडेट हो जाएगा।
जी, वही मैं आपसे जानना भी चाह रहा
तो आपको फिर क्या होगा कि जो न्यू एस्टैब्लिशमेंट आए उसका ही डेटा कलेक्ट करने की ज़रूरत होगी, तो डायनामिक अपडेशन होने के वो है प्रोविजन इसमें।
हूँ। अभी तक जो छः हुए हैं सेंसस, हम देख रहे हैं कि कोई एक टाइम पीरियड स्पेसिफिक नहीं है कि पाँच वर्षों में, चार वर्षों में, छः वर्षों में।
हम्म।
अब सरकार की तरफ से ये एक सजेशन आया कि अगर मैं इसको तीन वर्ष में हम कर लें तो काफ़ी आसानी होगी इसको लेकर।
हाँ, पाँच साल में पहले होता था, लेकिन पाँच साल ज़्यादातर वो पाँच से आठ साल हो जाता था, कभी दस साल हो जाता था।
हम्म,
तो अब हम लोग ने डिसाइड किया every three years we will do. और मशीनरी जो बना रहे हैं डायनामिक कर रहे हैं, ये सारा टेक्नोलॉजी बेस्ड होगा, सब डेटाबेस पे जाएगा, तो अपडेशन करना आसान है। And at the same time back end से भी, अब जैसे कोई कॉर्पोरेट अफेयर्स में कोई कंपनी रजिस्टर होती है या ईपीएफओ में कोई कंपनी रजिस्टर होती है, वो भी साथ में अपडेट होता रहेगा।
साइमल्टेनियसली। प्लान ये है कि दैट डायनामिक अपडेशन रहे, तो at any point of time आपको ये आइडिया होगा कि एटलीस्ट लार्जर एस्टैब्लिशमेंट्स वो आपका करंट सिचुएशन बताएगा।
तो इसका कहने का मतलब कि जो स्टेट लेवल पे जो टेक्नोलॉजी है और जो सेंट्रल लेवल पे है, दोनों एक दूसरे से जुड़े होंगे, सिंक्रोनाइज्ड होंगे, तभी आप डेटा को एक्सेस कर सकते हैं।
हम्म हम्म दोनों सिंक्रोनाइज करने का है, सिंक्रोनाइज करने का है। That's right,
लेकिन अभी तक जो शिशिर जी, जो इसके रिजल्ट आते हैं, हम जानते हैं कि जैसा कि सर ने भी बताया कि फ्रिक्वेंटली नहीं होते हैं, कि स्पेसिफिक टाइम नहीं है कि चार वर्षों में, पाँच वर्षों में, आठ वर्षों में भी हुए हैं। लेकिन एक तो ये प्रॉब्लम है कि एक स्पेसिफिक टाइम इसको कर दिया जाए कि तीन ही वर्षों में हमें करना है। दूसरी बात, जो इसके रिजल्ट आते हैं, चूँकि हम जानते हैं कि एक एक साल जो छठे हुए थे उसमें एक साल तीन महीने का वक्त लग गया था, कम टाइम लगे और इसका रिजल्ट जल्दी से जल्दी आ सके, और रिजल्ट आना ही काफ़ी नहीं है, उसको फिर पढ़ना भी पड़ेगा कि किस तरह से, चूँकि उसका एनालिसिस भी करना पड़ेगा, तभी जाके उसके जो हम चाह रहे हैं कि उसका रिजल्ट हमें मिले। इसको लेके अगर किस तरह से सरकारें
अगर आप छठे की बात करें तो जो मैं डॉक्यूमेंट देख रहा था जो कि इनकी वेबसाइट पे अवेलेबल है, वो ये बताते कि एक साल दो महीने तो डेटा कलेक्शन में लगे, जबकि हाँ जबकि रिजल्ट आने में, रिपोर्ट आने में तीन साल से ज़्यादा का वक्त लग गया।
कलेक्शन में ही लग जाता है। हम्म हम्म
तो इसका मतलब ये हुआ कि जो 2013 में कंप्लीट हुआ वो 2016 में आंकड़े आए।
हम्म।
अब वो 2016 में जब आंकड़े, सरकारें छोड़ दीजिए, परिस्थितियां बहुत बदल जाती हैं।
तब तक सरकारें कई राज्यों में बदल जाती हैं और उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए जो परिस्थितियां बदल जाती हैं।
तो ऐसे में उन आंकड़ों को लेकर के एक विश्वसनीय तस्वीर बनाना, एक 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 ऑथेंटिक तस्वीर बनाना शायद संभव नहीं था।
हम्म
यहाँ पर जो मैंने इनके टारगेट्स देखे हैं वो कह रहे हैं कि हम दिसंबर 2019 तक कोशिश करेंगे कि वो एक हम रिपोर्ट रिलीज कर दें। सर मैं सही कह रहा हूँ? वो 2019 तक, यानी कि आज आप अगस्त में हैं और आज से चार या पाँच महीने के बाद वो रिपोर्ट आ जाएगी, तो मुझे लगता है कि वो ज़्यादा बेहतर होगी।
agreed, yes.
और जब तीन महीने में, तीन साल में माफ़ कीजिएगा, जो अपडेशन की बात है, यानी कि डायनेमिक प्रोसेस है कि जो नए स्ट्रक्चर आ रहे हैं, नए स्टैब्लिशमेंट आ रहे हैं, तो इससे सरकारों के लिए, राज्य सरकारों के लिए और जो बाकी निवेशक हैं, चाहे वो निजी क्षेत्र के भी क्यों ना हो, उनको पता होगा कि आर्थिक स्थिति क्या है, श्रमिकों की स्थिति क्या है। तो अभी तक जो तस्वीर सामने रखी गई है इन डॉक्यूमेंट्स में, उससे तो आंकड़े काफ़ी अच्छे तरीके से सामने आने की गुंजाइश है। लेकिन स्टैटिस्टिक्स में एक चीज़ हमें नहीं भूलना चाहिए, हमेशा एक मार्जिन होता है एरर। अब वो मार्जिन कितना रखा जाता है, आप रेंज ऐसा कर दें कि प्लस माइनस सेवन कर दें, प्लस माइनस एट कर दें, तो शायद मुझे लगता है कि वो सही नहीं होगा।
हम्म। तब फिर उसको फिर एनालिसिस करना
और सर बेहतर जानते हैं, चूंकि वो इंडियन स्टैटिस्टिकल सर्विस के हैं तो वो बेहतर जानते हैं।
बिल्कुल
मार्जिन अगर जितना कम से कम रहेगा, पॉइंट टू हो या थ्री हो, तो शायद उसकी विश्वसनीयता ज़्यादा रहेगी।
कम होगा, उतना आसानी होगी समझने में उसे।
और मुझे उम्मीद है कि सरकार इस चीज़ पे ज़रूर कोशिश करेगी।
सर आखिरी कमेंट, चूंकि हमारे पास समय की कमी है, चूंकि अब शुरू भी हो गई है, त्रिपुरा से इसकी शुरुआत हो गई है, आप चूंकि हमारे साथ अभी DD News में मौजूद हैं, कब तक ये सारी प्रोसेस जो वो कंप्लीट हो जाएंगी और जो फाइनल रिपोर्ट है वो कब तक हमें देखने और समझने को मिलेंगी?
जैसे शिशिर जी ने बताया था अभी कि आ, हम लोग कोशिश है कि दिसंबर तक फील्ड वर्क और रिजल्ट साइमल्टेनियसली निकालें उन्नीस तक।
दिसंबर 2019।
उम्मीद है कि जिस तरह के टेक्नोलॉजी हम लोग यूज़ कर रहे हैं, सारे स्टेट गवर्नमेंट का मशीनरी, सेंट्रल गवर्नमेंट की मशीनरी जो इन्वॉल्व है इसमें, हमें अच्छी तरीके से मालूम है हम लोग अचीव कर सकते हैं और कोशिश में लगे हुए हैं।
अब ये है जैसे कि मानसून आ गया, कहीं बाढ़ आ गई तो उसमें थोड़ा डिले हो सकता है उस पर्टिकुलर एरिया में, लेकिन बाय एंड लार्ज हम लोग अचीव कर लेंगे। The other thing is that क्योंकि हम लोग जियो टैगिंग करेंगे तो जो क्वालिटी की बात आप जो कर रहे थे, जियो टैगिंग से फ़ायदा क्या होगा, when you go again after three years आपको आइडिया तो लग जाएगा कि पहले क्या परिस्थिति थी, अब क्या है।
बिल्कुल।
तो चेंज का आइडिया लग जाएगा, एम्प्लॉयमेंट का भी चेंज का आइडिया लग जाएगा। तो it's a very good base and as I said growth drivers हैं, हमको इकोनॉमी को पता चल जाएगा कि हमारे इंजन्स ऑफ ग्रोथ क्या हैं in different areas and that will spur the economy.
चलिए, तो जिस तरह से ये सारी बातें निकल कर सामने आई इस चर्चा में कि जो कुछ भी डेटा, और जैसा कि उन्होंने कहा कि दिसंबर तक सारी चीज़ें आने की उम्मीद है, एक रिपोर्ट जब आएगी उसके ज़रिए पता चल पाएगा कि इस पूरे हिंदुस्तान की, इस हमारे भारत की जो आर्थिक स्थिति है और किस तरह से लोग किन किन क्षेत्रों में लगे हुए हैं, रोजगार की क्या कुछ स्थिति है, इसको लेकर तमाम एक विस्तृत एक बड़ी पिक्चर जो है वो तस्वीर सामने आ पाएगी। हम सभी उम्मीद करते हैं। सर प्रवीण जी, आप स्टूडियो में आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और शिशिर जी, आप भी आए, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो इस खास चर्चा परिचर्चा में आज बस इतना ही। हमें और हमारी पूरी टीम को दीजिए अनुमति। नमस्कार।